पांच में से चार सीटें आम आदमी पार्टी को और जीरो सीटें भारते जनता पार्टी को दी हैं इसके लिए मैं दिल्ली की जनता को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं आप सब लोगों को बहुत बहुत बधाई देना चाहता हूं सभी कारे करताओं को जिन लोगों ने खूब मेहनत की थी ये जो नतीजें ये दिखाते हैं कि एक बार फिर से दिल्ली की जनता ने आम आदमी पार्टी की दिल्ली सरकार जो काम कर रही है उस काम पे अपना भरोसा जताया है और हम अच्छा काम कर रहे हैं इस पे अपनी दिल्ली की जनता ने मोहर लगाई है ये दिखाता है कि दिल्ली की जनता आम आदमी पार्टी के काम से बहुत ज़्यादा खुश है 2015 के चुनाओं में हमें 70 में से 67 सीट मिली थी पांच साल के बाद 2020 के चुनाओं में हमें 70 में से 62 सीट मिली थी जिसने दिखाया कि जनता हमारे काम से खुश है और अब 6 साल के बाद आज जब नगर निगम के उपचुना हुए तो आज पांच में से 4 सीट देके दिल्ली की जनता ने बता दिया कि जैसे काम कर रहे हो ऐसे काम करते हो और जो जिरो सीट भारती जनता पार्टी की आई है वो ये दिखाती है कि एक तरफ जहां आम आदमी पार्टी के 6 साल के कान से दिल्ली की जनता बहुत खुश है दूसरी तरफ भारती जनता पार्टी के 15 साल के काम से दिल्ली की जनता बहुत नराज है इतनी नराज है इतनी नराज है कि उनको जीरो पिला दिया चारो तरफ दिल्ली के अंदर एमसीडी ने गंदगी भेला रखी है MCD के अंदर MCD सब लोग कहते हैं MCD का फुल फॉर में most corrupt department इतना ब्रष्टा चार है इतना ब्रष्टा चार है MCD में जनता इस तरह का ब्रष्टा चार नहीं चाती जनता चाती है कि जैसा दिल्ली सरकार अच्छा काम कर रही है वैसा ये अच्छा काम अब MCD में होना चाहिए और ये जो 24 घंटे इनका ये जो चारो तरफ इन्होंने होडिंग लगाए केजरिवाल जी मुख्यमंत्री जी 13,000 करोड रुपए दो जो पिछले दिये थे वो तो खाली है बहुर दो तो वो जनता ने कहा भी देते हैं वो जनता को पसंद नहीं आए होडिंग जितने लगाए थे वो जनता को पसंद नहीं आए उसी का नतीजा है जनता देख रही है कि यह 24 गंटे पैसा पैसा मांगते रहते हैं पैसा पैसा मांगते रहते हैं दिल्ली सरकार का जितना समविधान के साथ से बनता था सारा पैसा दे दिया दिल्ली की जंता समझ गई कि वही केजरी वाल सरकार को तो जितना पैसा देना था दे दिया वो सारा लूट पार्ट करने के बाद कहते हैं और पैसा और पैसा और पैसा और पैसा जंता को ये पसंद नहीं आ रहा कि हर महीने इनके पास तंखा देने को भी पैसे नहीं होते तंखा के लिए भी रोते रहते हैं तंखा के लिए भी रोते रहते हैं जनता को यह पसंद नहीं आ रहा कि जो सरकार आज अगर मैं मुख्यमंत्री हूँ हमारे को केंदर सरकार से कोई मदद नहीं मिलती अगर मैं रोना चालू कर दूँ मेरे को टीचर्स को तंखा देने के पैसे नहीं है, तंखा देने के पैसे नहीं है, तो मैं छोड़ दूँ फिर, मेरे से नहीं हो रहा तो छोड़ दूँ, हमने कभी ऐसा नहीं किया, एक तरफ हम केंदर सरकार से पैसे भी मांगते हैं, और तंखा नहीं दे सकती उसको तो एक भी दिन रहने का दिकार नहीं आज जनता ने भी क्या दिया वह ऐसी सरकार्णी चाहिए जो 24 घंटे बस ना तंखा देने को पैसे और 24 घंटे बस और पैसा और पैसा पैसा इसके लावा तो 15 साल में लोगों में क्या देखा आज मेर से कोई पूछे दिल्ली सरकार में क्या काम किया मेर से क्या जंता से पूछे और दिल्ली की जंता छोड़ो पूरे देश में अगर जंता से पूछे कोई जाके गोवा में चले जाओ पंजाब में चले जाओ उत्तर प्रदेश में चले जाओ कहीं चले आ बोले जि给我 क्या काम किया पूरे देश की जनता कंदेशी के गबिचली एंव कादा कफ़्छी बिजिली फ्री करदी पानी ठीक करदीया सड़ के बनवा दिसारे देश की जनता कह रही है रही और जंता से पूछो पंदरा साल में नगर निगम में बीजेपी ने क्या किया एक काम नहीं किना सकते केवल चोरी करी ब्रश्टाचार करा सब कूड़ा फैलाया गंदगी फैलाई तो जंता को ये पसंद नहीं है जंता अब MCD के अंदर बदलाव चाहती है जंता चाहती है जैसा काम दिल्ली सरकार कर रही है वैसा काम यहां भी होना चाहिए और ये जो इन्होंने हिंसा की राजनीती करी मनीश जी के घर में घुसके जिस तरह से इन्होंने तोड़ फोड करी वो जंता देखती है जंता क्या रही है काम करो तुमको काम करने के लिए वोट दिये थे डिप्टी सीन के घर में घुसके तोड़ फोड़ करने के लिए वोट नहीं दिये थे जल बोड़ के अंदर घुसके इन्होंने तोड़ फोड़ करी जनता देख रही है चुपचा देख रही है जनता जब बटन दबाने का टाइम आता है जनता उस टाइम अपना जवाब देती है जनता को इस तरह की राजनीती पसंद नहीं है जनता कह रही है काम करने के लिए वोट नहीं दिया था हमने जल बोड में तोड़ फोड करने के लिए वोट नहीं दिया था जल बोड़ का सारा फरनीचर तोड़ दिया, सारे शीशे तोड़ दिये, इसलिए वोट नहीं दिया था, जनता को इस किसम की राजनीती पसंद नहीं है, तो मैं समझता हूं कि आज जो नतीजे आएं, शायद यही यह एक आगाज है कि अगले साल जो MCD का चनाव होगा, उसमे हमारे आज जो चार लोग जीते हैं, उन्हें मैं बहुत-बहुत जनता की तरफ से बदाई देता हूं, और मैं उनसे यह कहता हूं कि जो भरोसा आज दिल्ली की जनता ने आप चारों पर किया है, उस भरोसे को मत तूटने देना, जैसा मैं हमेशा कहता हूं, एहंकार मतलाना अपने उपर और सबसे critical काम एक counselor का ही होता है, सवेरे उठके एक बारी चक्कर लगा है, अपने एरिया में सफाई हो गई, नहीं हो गई जनता बड़ी खुश हो जाती है, एक चक्कर लगा की हाजएं, में काम तो सफाई काई हैं, बाखिए तो सारे kाम होते ही रहते हैं, त तुम चारों काम करोगे और भी जो हमारे काउंसलर है वो भी अच्छा काम करेंगे तो अगली सार जनता आप अपने को आम आदमी पार्टी को पूरा मौका देगी में और मैं तो इसकी इंतजार कर रहा हूं तो मैं बड़ा इंतजार कर रहा हूं कि जिस दिन mcd के अंदर अपनी सरकार बनेगी हम दिल्ली को एकदम चमका देंगे दिल्ली की जनता को एक बार फिर से बहुत-बहुत बढ़ाई